खबर मध्य प्रदेश के सीधी जिले से है, जहां के मझौली थाने की पुलिस का आदिवासियों पर झूठा इल्जाम लगाकर पचास हजार रुपए लूटने का वीडियो वायरल हो रहा है। ग्रामीण पुलिस पर रिश्वत लेने का आरोप लगा रहे हैं। ये मामला 12 अप्रैल 2022 का बताया जा रहा है, जिसमें मझौली थाने में पदस्थ एएसआई नारायण सिंह परिहार और एएसआई मनसुख लाल वर्मा ने रामपाल सिंह पर झूठा चोरी का इल्जाम लगा दिया और उससे पचास हजार रुपयों की मांग की। रामपाल सिंह से पचास हजार लेते समय उसकी पत्नी ने पुलिस वालों का वीडियो बना लिया, जो कि वायरल कर दिया गया है। वहीं रामपाल ने बताया कि इसकी शिकायत एसपी सीधी के पास करूंगा, जिससे घबराकर नारायण सिंह और मनसुख लाल वर्मा ने बीस हजार रुपए वापस कर दिए। वहीं पुलिस वालों ने कहा है कि शिकायत करने नहीं जाना, तुम्हारे पैसे मिल जाएंगे। सोशल मीडिया में जैसे ही रुपए गिनने का वीडियो वायरल हुआ तो क्षेत्र में हड़कंप मच गया। पूरे मामले को लेकर थाना प्रभारी एसआई दीपक सिंह बघेल का कहना है कि हमारे पुलिसकर्मियों को ये सूचना मिली थी कि पैसे चोरी हुए हैं, जिसकी नामजद शिकायत पर हम उनके यहां जांच करने गए थे। हम जो पैसे गिन रहे थे वो चोरी के पैसे ही थे। हम लोग रुपयों को वहीं छोड़कर चले आए। आरोप निराधार है, वो जो रुपए दिख रहे हैं वो रिश्वत के नहीं हैं।